जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आज के इस वीडियो में हम पितृ एकादशी, जिसे इंदिरा एकादशी के नाम से भी जाना जाता है, इस पर बात करेंगे। इस बार साल 2023 में पितृ एकादशी का व्रत किस दिन किया जाएगा, पूजा का शुभ समय क्या रहेगा, व्रत पारण का शुभ समय क्या रहेगा और भी बहुत सारी जानकारी इंदिरा एकादशी के बारे में इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इस बार यानी साल 2023 में पितृ इंदिरा एकादशी का व्रत 10 अक्टूबर यानी मंगलवार को रखा जा रहा है। एकादशी तिथि 9 अक्टूबर की दोपहर बारह बजकर छत्तीस मिनट पर शुरू होगी और 10 अक्टूबर मंगलवार की दोपहर तीन बजकर आठ मिनट पर होगी। सूर्योदय में और द्वादशी में होने के कारण 10 अक्टूबर मंगलवार को ही एकादशी का व्रत रखा जाएगा। इस बार दो एकादशी का योग नहीं है, इसीलिए सभी स्थानों पर एक ही दिन 10 अक्टूबर मंगलवार को ही एकादशी का व्रत किया जाएगा। पितृ इंदिरा एकादशी को लेकर एक सवाल अक्सर मन में आता है कि एकादशी का दिन है और श्राद्ध भी है, तब ऐसे में श्राद्ध कैसे करेंगे, क्योंकि एकादशी के दिन तो अन्न खाना या खिलाना दोनों ही मना होते हैं, तो ऐसे में श्राद्ध कैसे होगा। अगर आपके सामने भी यही समस्या आ रही है तो इसके लिए मैंने कल ही एक वीडियो बनाई है, आप उसे देख सकते हैं। उसमें सारी जानकारी दी गई है कि एकादशी का श्राद्ध कैसे और कब करें। अब जान लेते हैं कि पितृ इंदिरा एकादशी का पूजा का शुभ समय क्या रहेगा। 10 अक्टूबर मंगलवार की सुबह नौ बजकर तेरह मिनट से बारह बज के आठ मिनट तक का समय बहुत ही शुभ है। इस समय में आप अपने एकादशी व्रत की पूजा कर सकते हैं, कोई दान वगैरह आपको करना है वह भी कर सकते हैं। राहु काल मंगलवार का दिन है, रहेगा दिन में तीन बजे से साढ़े चार बजे तक। इस समय को आप नोट करके रखें और इस समय में कोई भी शुभ काम आपको नहीं करना चाहिए। एकादशी व्रत का पारण 11 अक्टूबर बुधवार को किया जाएगा, जिसका समय रहेगा सुबह छह बजकर उन्नीस मिनट से दस बजकर बारह मिनट तक। इसी शुभ समय में आपको अपने एकादशी व्रत का पारण करना है। लेकिन ध्यान रखें, अगर आपको एकादशी व्रत का पारण करना है और आपके यहाँ द्वादशी में श्राद्ध होता है, तब पहले आप श्राद्ध करें और बाद में आप अपने एकादशी व्रत का पारण करें। 10 अक्टूबर बुधवार को ही प्रदोष व्रत किया जाएगा। यदि आप प्रदोष व्रत करते हैं तब अपने एकादशी व्रत का पारण आप तुलसी दल और गंगा जल से कर सकते हैं या फिर फलों के जूस से भी आप अपने एकादशी व्रत का पारण कर सकते हैं। पितृपक्ष में पड़ने वाली इस एकादशी का व्रत करने से और इसका फल अपने पितरों के निमित्त दान देने से पितरों को मुक्ति प्राप्त होती है। तो जो कोई भी एकादशी का व्रत नहीं करते हैं, पूरे साल की जो एकादशी आती है उनका व्रत नहीं करते हैं, उन्हें भी पितृ इंदिरा एकादशी का व्रत करना चाहिए और इसके फल को अपने पितरों के निमित्त देना चाहिए। इससे पितृ प्रसन्न होते हैं, उन्हें मुक्ति प्राप्त होती है और घर में सुख शांति और खुशहाली आती है।
पितृ इंदिरा एकादशी की व्रत कथा में भी आप सुनेंगे कि यदि हमारे कोई पितृ जिन्हें अभी तक मुक्ति प्राप्त नहीं हुई है और वे विभिन्न योनियों में घूम रहे हैं, उनके निमित्त यदि इस एकादशी का व्रत किया जाए और इसका फल उन्हें दे दिया जाए, तब उन्हें मुक्ति प्राप्त होती है। तब आप भी अपने पितरों की मुक्ति के लिए इस एकादशी के व्रत को विधि विधान से जरूर करें। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। हरे कृष्णा, राधे राधे।